What is the 10 EMA and 10 SMA? This is the most asked question during my YouTube session. आप मेरे YouTube चैनल पे रेगुलर लाइव सेशन देखते होगे तो आपको पता होगा कि हर दूसरे सब्सक्राइबर का ये क्वेश्चन होता है कि सर आप जो अपने चार्ट पे मूविंग एवरेज को यूज कर रहे हो उसका बेनिफिट्स क्या है, कैसे आप यूज करते हो, क्या एक्यूरेसी है, कौन से कैंडलस्टिक पैटर्न पे आप यूज करते हो। सो भाई हम लोग उसी प्रॉपर इस टॉपिक पे कवर करने वाले हैं कि उस मूविंग एवरेज का यूज क्या है, उसकी एक्यूरेसी कैसे निकल के आती है, कौन सा टाइम फ्रेम होता है, क्या पैटर्न होता है यूज़ करने का, प्रॉपर लाइव में करूंगा और उस पर मैं ट्रेड लेकर भी आपको दिखाऊंगा कि कैसे उस पर ट्रेड किया जाता है। So welcome back to another Tradeify video guys, my name is Akash Ranjan A K Tradeify. तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे और बात करते हैं कि कैसे मैं अपने मूविंग एवरेज को यूज करता हूँ।
तो गाइस हम लोग आ चुके हैं अपने Quotex के प्लेटफॉर्म पे और यहाँ पर मैं कुछ ट्रेड्स ऑलरेडी लगा चुका हूँ स्ट्रेटजी के ऊपर। तो स्ट्रेटजी स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कंफर्म कर दूँ कि मैं करता हूँ guys daily live session on my YouTube channel, जहाँ पे मैं आता हूँ 11 पीएम पे फॉर फॉरेक्स सेशन। मेरे साथ आप फॉरेक्स में भी अच्छी खासी प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। मेरा प्रीवियस वीडियो अगर आपने देखा होगा तो वहाँ पे देखा होगा कैसे मैंने 2.6 लाख का प्रॉफिट जनरेट किया है विथ वन ट्रेड्स विथ 5.0 लॉट्स के साथ। इन्वेस्टमेंट था ओनली 80 के। तो गाइज अगर आप भी मेरे साथ फॉरेक्स में प्रॉफिट करना चाहते हो विथ सम क्वालिटी ट्रेड्स तो आप डेफिनेटली 11 पीएम पे ज्वाइन कर सकते हो। अदरवाइज आप वीआईपी भी एक्सेस कर सकते हो। और वो जहाँ मैं बात करूँ बाइनरी के लिए तो बाइनरी पे आप इवनिंग 9:30 पीएम पे ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे हम लोग लाइव ट्रेड्स करते हैं with some quality trades with moneymanagment, no martingale, no compounding, बस कुछ परफेक्ट एंट्री और वहाँ पे हम लोग प्रॉफिट जनरेट करते हैं टू टू फाइव परसेंट का इन डेली बेसिस। तो गाइस चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक टेन ई एम ए टेन एस एम। जैसा कि आप लोग थंबनेल देख चुके होंगे और ये क्वेश्चंस मेरे डेली लाइफ सेशन पे बार बार पूछा जाता है कि सर आप जो मूविंग एवरेज यूज करते हो ऑन डेस्कटॉप, जो कि आप अपने चार्ट पे अप्लाई किए हो, उसका रीजन क्या है और उसका सीक्रेट क्या है। तो वही सीक्रेट आज आप लोग के सामने मैं रखने वाला हूँ। ए टू जेड डिटेल्स आपको मिलेंगे। तो सबसे पहले अप्लाई कैसे करना है, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करना है, जो भी देखें कंफर्म देखें, आपको काफ़ी कुछ समझ में आएगा। मूविंग एवरेज अप्लाई करने के लिए टेन एस एम ए रहने दें, बस आप इसे इंक्रीज कर सकते हो इसका साइज। ओके एंड अगेन आप मूविंग एवरेज अप्लाई करोगे तो आपको यहाँ पर टेन ई एम ए पीरियड रहने दें, बस टेन एस एम ए को आप टेन ई एम ए कन्वर्ट कर दें और इसका कलर आप चेंज कर सकते हो। तो चलिए गाइस हम लोग बात करते हैं कि इसे यूज कैसे किया जाए। ओके तो यहाँ पर दो सीक्रेट मैं बताने वाला हूँ यूज करने का तरीका मार्केट में, और उससे मैं आपको डिटेल्स कवर करूँगा कि मार्केट में यूज कैसे किया जाता है। सबसे पहले आप देख लें कि लास्ट एक ग्राफ, जैसे कि अगर आप फ़ोन पे देख रहे हो तो आपकी साइज इतनी बड़ी होगी।
ज़्यादा पीछे आपको नहीं जाना है, जैसे फोन आप कितनी बड़ी होगी, ओके। तो इतने बड़े हम देख लो मार्केट अप डायरेक्शन फॉलो कर रहा है, राइट, मार्केट अप डायरेक्शन फॉलो कर रहा है। आपको ध्यान देना है कि जो आपके चार्ट, सीधे फोन की चार्ट है, जितने देर मार्केट आपको दिख रहे होंगे कि अप डायरेक्शन डाउन डायरेक्शन, उसी डायरेक्शन में आपको इस मूविंग एवरेज को यूज करके ट्रेड्स करने हैं। तो चलिए डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं कि इसे यूज कैसे करना है। कुछ ट्रेड लिए लेंगे आप लोग के सामने और उस पर करेंगे हम लोग ट्रेड्स का, ओके, लोग उस पर करेंगे ट्रेड्स। बस कुछ देखना है मार्केट में परफेक्ट। तो चलिए यहाँ पर मुझे एक एंट्री मिला है, ओके, जो कि देख सकते हो मार्केट नीचे आया था, बट ये देख सकते हो मार्केट ओवरऑल अप डायरेक्शन को मूव कर रहा है, ओके। तो जैसे ये कैंडल क्लोज होगा हम लोग ट्रेड्स ट्रेड करेंगे अप डायरेक्शंस की ओर, ओके। और देखें यहाँ पे 16 18 का मैं एक्सपायरी रखने वाला हूँ और मैं यहाँ पे बैक टू बैक 3 से 4 ट्रेड प्लेस कर रहा हूँ गाइस, ओके। अप डायरेक्शंस की ओर काफ़ी अच्छे एंट्री मिले, देख सकते हो जो मूविंग एवरेज थे जस्ट इसके ऊपर मार्केट क्लोजिंग किया, राइट, मार्केट जस्ट इसके ऊपर क्लोजिंग किया है। और मैं यहाँ पे अल्टीमेट ट्रेड इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि ये मेरी ट्रेड्स कंफर्म्ड है। मूविंग एवरेज की ओर जब ट्रेड्स करो भाई तो आपको एक कंफर्म ट्रेड्स मिलते हैं। और 2 मिनट की एक्सपायरी मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि मे बी एक कैंडल आपको रिएक्शन देगा, बट नेक्स्ट कैंडल आपको कंफर्म अप डायरेक्शंस की ट्रेड्स कंफर्म करेगी, ओके। तो लेट्स सी कि यहाँ पर अभी टाइम है कि मार्केट किस लेवल पे, जैसे ही मार्केट ये प्रॉफिट देगा आपको मैं कंफर्म क्लियर करूँगा यूज ऑफ दिस कैंडल, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मैंने ये ट्रेड्स किया और क्यों प्रॉफिट हुआ। प्रॉपर डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करना है क्योंकि क्वालिटी मैटर करता है। वीडियो लंबा होने से कोई फ़ायदा नहीं है। आपको 2 ट्रेड्स में ही अगर समझ में आ जाते हैं about the trade, about the strategy and that the enough, वो काफ़ी है। तो देख सकते हो 1 मिनट से कैंडल सक्सेसफुली अप डायरेक्शन को जा चुका है। अब देखना है कि ये कैंडल आपको 47 सेकेंड बाकी है, ये कैंडल्स क्या रिजल्ट देते हैं। बस यहाँ पे ध्यान देना, ठीक है, बस यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि जब भी ट्रेड्स करने बैठो ना, प्रॉपर मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग होना चाहिए। जैसे देख सकते हो ये मूविंग एवरेज के प्रॉपर ऊपर क्लोजिंग दिया है, तभी मैंने ये ट्रेड्स प्लेस किया था। और रिजल्ट्स देख सकते हो आपके सामने काफी बेहतरीन निकल के आ रहा है। बैक टू बैक ट्रेड्स मैंने इसलिए लगाया क्योंकि भाई ये श्योर शॉट ट्रेड्स है। मूविंग एवरेज के अगर सही तरीके से यूज करोगे तो आपको काफ़ी अच्छे प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो चलिए ये ट्रेड्स हमारे सक्सेसफुली प्रॉफिट में कन्वर्ट होता है guys. This is the power of moving average ten S M A ten E M A. Result आपके सामने है, काफ़ी बड़ी हो चुकी है हम लोग की, ओके। अब देखते हैं कि क्यों मैंने ये ट्रेड्स प्लेस किया। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, स्टार्टिंग में ही बताया था कि देखो मोबाइल स्क्रीन है, इसके ऊपर देखो मार्केट आप क्या रन कर रही है, मार्केट ओवरऑल अप डायरेक्शंस को मूव कर रहा है, ओके। तो मार्केट जब ऐसे में अप डायरेक्शंस की ओर मूव कर रहा है तो भाई आपको ट्रेड्स करना है अप डायरेक्शंस। अब जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे तो मार्केट यहाँ से डाउन डायरेक्शंस की ओर मूव कर रहा है, तो यहाँ पे आपको ट्रेड्स कैसे करना है डाउन डायरेक्शंस की ओर।
फैक्ट है, यही है, यही काम करेगा, ध्यान रख। सो सिंपल सा लॉजिक है, डाउन डायरेक्शन अप डायरेक्शन का मूवमेंट एक आप स्क्रीन के फोन की तरह से पकड़ सकते हो। मूवमेंट पकड़ना है तो इस मूविंग एवरेज के लिए, और हाँ दो मिनट की एक्सपायरी, उससे ज़्यादा का एक्सपायरी मत रखना, क्योंकि दो से तीसरे कैंडल पे अगर आप उस पर डिपेंड होते हो भाई तो आपके मार्केट मार्केट अगेंस्ट जा सकता है। तो मेक श्योर आपको इस पॉइंट पे काम करना है। काम करने के साथ साथ आपको ये ध्यान रखना है गाइस कि जो भी ट्रेड्स आप कर रहे हो, आप सबसे पहले कोई भी स्ट्रेटजी अप्लाई कर रहे हो तो आप सबसे पहले उसे आप रिटेस्टिंग पे रखें। It means कि आप उसे डेमो अकाउंट में ट्रेड्स करें। मेरी ये स्ट्रेटजी पे पिछले दो तीन साल से मैं वर्किंग कर रहा हूँ, तो मेरे लिए ये स्ट्रेटजी खेल एक तरह से, तो इसलिए मैं आराम से कितनी भी ट्रेड्स लगा दिया। मुझे पता है कि ये सही ट्रेड सक्सेसफुली प्रॉफिट देगा, इसलिए से मैंने इसे इतना कंफर्म ट्रेड्स लगाया और प्रॉफिट आपके सामने। तो डिटेल्स आपको पता चल रहा है। अब चलिए आपको यहाँ पे दिखाता हूँ पूरा डिटेल्स में कवर कर। तो जो हमने करंट ट्रेड्स लगाया उसी पे और बात करेंगे। तो देखो मार्केट के अकॉर्डिंग देखो यहाँ पे क्या कर रहा था मार्केट, प्रॉपर वे में अप डायरेक्शंस को फॉलो कर रहा था, राइट, अप डायरेक्शंस को फॉलो कर रहा था। देख सकते हो मार्केट मूविंग एवरेज का मोमेंटम प्रॉपर वे में अप डायरेक्शन फॉलो कर रहा था। आप यहाँ पर भी देखिए मार्केट नीचे आने का ट्राई किया, बट एक क्रॉस ओवर दिया मार्केट दो मिनट्स के अंदर मार्केट अप डायरेक्शंस की ओर प्रॉफिट जनरेट। यहाँ पे भी नीचे आने का मार्केट ट्राई किया, बट ये भी कैंडल्स अप डायरेक्शंस को ही मोमेंटम दिया, ठीक है। यहाँ पे हमने फिर मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड्स लगाया, दो मिनट्स के अंदर मार्केट अप डायरेक्शंस को प्रॉफिट जनरेट। यहाँ पे मार्केट क्रॉस ओवर किया, मार्केट ने यहाँ पे क्रॉस ओवर किया, बट हाँ देख रहे हो कि मार्केट यहाँ से अप डायरेक्शंस की ओर, तो आपको डाउन डायरेक्शंस की ओर ट्रेड्स नहीं लगानी है। आई रिपीट गाइस, मार्केट देख रहे हो कि मार्केट आपकी अप डायरेक्शंस की मूव कर रही है, आपको मार्केट अप डायरेक्शंस की ओर मूव कर रहा है, तो आपको डाउन डायरेक्शंस की ट्रेड नहीं लगाना है। अप डायरेक्शंस की मोमेंटम है तो अप डायरेक्शंस की ट्रेड लगाओ, डाउन डायरेक्शंस की मोमेंटम है तो डाउन डायरेक्शंस की ट्रेड लगाओ। समझ में आ रहा है सबको ये पॉइंट ध्यान रखना, ओके। अब यहाँ पे काम कैसे करना है, तो देखो मैंने यहाँ ट्रेड्स कैसे किया। मार्केट ओवरऑल अप डायरेक्शन को मूव कर रहा था, क्लियरली आपको समझा दिया। तो मैंने वेट किया कि मार्केट आपको क्या बोला कि ये कैंडल अगर मूव करेगा अप डायरेक्शंस की ओर तो आपको ट्रेड लगा देनी है दो मिनट की अप डायरेक्शन पे। जैसे ही कैंडल क्लोज हुआ मैंने दो मिनट की ट्रेड लगाया और प्रॉफिट देख सकते हो भाई आपके सामने कितनी बड़ी प्रॉफिट जनरेट कर दिया। तो this is a power of moving average. किसी भी आप स्ट्रेटजी पर अप्लाई अप्लाई कर सकते हो, मतलब किसी भी कैंडलस्टिक पे अप्लाई कर सकते हो, एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट, जहाँ पे भी देखो यहाँ पे भी देख सकते हो आप, यहाँ पे देख सकते हो मार्केट अप डायरेक्शन की ओर मूव कर रहा था, राइट। यहाँ पे मार्केट देख सकते हो प्रॉपर अप डायरेक्शन की ओर मूव कर रहा है। ये कैंडल नीचे ने ट्रैक किया, आप नॉर्मल इस कैंडल पे ट्रेड्स लगाए होगे आपकी प्रॉफिट, ओके। और ज़्यादातर आपको ये ध्यान रखना है कि क्रॉस ओवर के बाद ही ट्रेड्स लगाना है, ऐसे पे ट्रेड्स मत लगाना कि मार्केट अप डायरेक्शन को मूव कर रहा है तो लगा दो, बिल्कुल भी नहीं। मार्केट में ट्रेड्स कहाँ लगाना है, जैसे ही इस पॉइंट पे बात कर रहा हूँ, ठीक है, जैसे कि इस पॉइंट पे बात कर रहा हूँ, मार्केट अप डायरेक्शन की ओर थी, मार्केट आया डाउन डायरेक्शन, क्रॉस ओवर किया नीचे हो, ठीक है।
यहाँ देखो मार्केट डाउन एक्शन की ओर लिया, फिर नेक्स्ट कैंडल अगेन रिकवर किया। आप यहाँ पे आराम से ट्रेड लगाओ, आपकी आपकी ट्रेड्स निकलेगी प्रॉफिट। तो इस तरह से ट्रेड लगाना होगा आपको इस पॉइंट पे। तो होप सो गाइस कि आपको ट्रेड्स सब पसंद आएगा। जितने भी मैंने मूविंग एवरेज के आज तक के जितने आपके डॉट्स हैं सब क्लियर हो गए होंगे। सो क्लियरिटी में आप समझे, नहीं समझ में आ रहा है फिर से वीडियो देखें, आपको समझ में आ जाएगा। तो होप सो गाइस कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो डेफिनेटली आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने दोस्त यार में जरूर शेयर करना जो प्रॉफिट करना चाहते हो बाइनरी में सिग्नल फॉलो कर करके भाई लॉस ही किए हो मार्टिंगल कंपाउंडिंग के चक्कर में। अब टाइम आ गया आपका इंडिपेंडेंस बनने का, तो Tradeify को एक सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you so much guys for watching this video. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।